जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो। BSF HCM और एएसआई के लिए आपने फॉर्म अपना फिल कर दिया था और अभी आप इंतज़ार कर रहे हैं कि इसका फिजिकल कब से होगा, एडमिट कार्ड कब से जारी होंगे। इसको लेकर कई सारी नोटिस जारी हो चुकी है, कुछ फेक है और लेकिन कुछ नोटिस रियल भी है। इन सब सारी बातों को आज इसी वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। बहुत से बच्चों के मन में सवाल ये भी आ रहे हैं कि सर हमारा फिजिकल होगा तो वो रोड पर होगा या फिर ग्राउंड पे होगा, हमारा जो फॉर्म का स्टेटस है वो क्या रहने वाला है, आपका कंपटीशन का लेवल कितना रहेगा, सारा कुछ इसी वीडियो में क्लियर करूंगा। आपसे बस रिक्वेस्ट इतना है कि अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक करके अपना प्यार इसी तरह से दिखाते रहिए। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि आपका फिजिकल कहाँ होगा। फिजिकल जैसा कि आप जानते हैं कि जो नोटिस अभी आई थी रिसेंटली, उसमें बताया गया है कि जो BSF HCM और एएसआई का जो फिजिकल होगा उसके लिए सीआईएसएफ के 10 सेंटर चूज़ किए गए हैं, यानी कि 10 जगहों पर आपका फिजिकल होगा, सीआईएसएफ इसको कंडक्ट कराएगा। अभी जब मैं तैयारी जब करता था, मैं जब गया था सीआईएसएफ का एक बार फिजिकल देने के लिए, तो वहाँ पर ग्राउंड अवेलेबल नहीं था, तो जो फिजिकल हुआ था वो हुआ था रोड पर। और बहुत से ऐसे सेंटर हैं जहाँ पर आपका फिजिकल जो होगा वो ग्राउंड पर भी हो सकता है। तो ये मान के चलिए कि कुछ बच्चों के सेंटर ऐसे बनेंगे जिन्हें रोड रोड पर दौड़ना पड़ेगा और कुछ बच्चों के सेंटर ऐसे बनेंगे जिनको ग्राउंड पर दौड़ने को मिलेगा। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी तैयारी उसी तरीके से करिए। आपको चाहे रोड पे दौड़ा दें और चाहे फिर आपको ग्राउंड पे दौड़ा दें, घबराने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा कोई अंतर नहीं पड़ता है। बस आपको छोटी सी बात एक ये ध्यान रखनी है कि आप अभी से जब आप अपनी तैयारी कर रहे हैं तो आप हमेशा शूज़ पहनिए। शूज़ आप वेयर करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी, फिर चाहे आपको रोड पे दौड़ाएं और फिर चाहे आपको ग्राउंड पे दौड़ाएं, क्योंकि रोड पर अगर आप दौड़ रहे हैं तो हो सकता है कोई एक छोटा सा कंकड़, छोटी सी गिट्टी या छोटा सा कांटा कील आपके पैर में घुस जाएगा तो वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो जाएगा और आप फिजिकल अपना कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए आप अभी से ही अपनी फिजिकल की तैयारी जब कर रहे हैं तो हमेशा के लिए शूज़ वेयर करिए, शूज़ पहनिए। विदाउट शूज़ आप रनिंग मत करिए। ये दोनों तरीके से आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, चाहे आपको रोड पे दौड़ाया जाए और चाहे आपको ग्राउंड पे दौड़ाया जाए, तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा है कि आपके फॉर्म का स्टेटस क्या है। बहुत से बच्चों के मन में सवाल आ रहे हैं कि सर जो मेरे फॉर्म का स्टेटस है वो अभी सबमिट दिखा रहा है, एक्सेप्ट या रिजेक्ट का कॉलम नहीं आ रहा है। आपने जब आरपीएफ का फॉर्म भरा होगा या आपने एसएससी जीडी का फॉर्म भरा होगा या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का आपने फॉर्म भरा है तो वहाँ आपके फॉर्म का स्टेटस शो होने लगता है। इससे पहले भी जब BSF HCM का एग्ज़ाम हुआ था तो वहाँ भी आपके फॉर्म का स्टेटस दिखने लगा था कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या फिर रिजेक्ट हुआ है। इस बार आपको टाइम नहीं दिया गया है करेक्शन का, तो आपने अगर अपनी फ़ोटो, सिग्नेचर, सारे डॉक्यूमेंट्स सही करके रखे हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। अगर होता भी है तो आप एक उससे जन सूचना के तहत मांगेंगे कि मेरा फॉर्म किस आधार पर रिजेक्ट किया गया, वो आपके सामने आ जाएगा और आपका फिजिकल बाद में भी कराया जा सकता है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तीसरी जो बात आती है कि सर जब फिजिकल होगा तो हमें डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या ले जाने हैं। डॉक्यूमेंट्स के लिए आप ध्यान रखिए कि आप अपना आधार कार्ड, आ, अगर जिसके पास आधार कार्ड नहीं है तो आइडेंटिटी के तौर पर जो भी है, चाहे फिर वो पैन कार्ड हो, वोटर आईडी कार्ड हो, आधार कार्ड हो या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो, इनमें से कुछ भी आप ले जाएंगे तो चलेगा। पासपोर्ट साइज़ की दो या तीन फ़ोटो रख लीजिएगा, अपने एडमिट कार्ड को रख लीजिएगा, एडमिट कार्ड के दो तीन जेरॉक्स रख लीजिएगा। ये सब चीज़ें आपको ज़रूरत पड़ सकती हैं फिजिकल जब देने जाएंगे तो वहाँ सेंटर पर। अब बात आती है कि आपका एडमिट कार्ड एक्चुअली जारी कब होगा। तो एडमिट कार्ड जारी करने के लिए जैसा कि एक नोटिस आ चुका है पहले भी, इसमें ये आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाइए कि नवंबर के लास्ट वीक में, नवंबर लास्ट में, नवंबर के लास्ट वीक में आपके एडमिट कार्ड जारी होने लगेंगे और आप अपने एडमिट कार्ड देख पाएंगे। और जिसके फॉर्म एक्सेप्ट होंगे उन्हीं के एडमिट कार्ड जारी होंगे, जिसके फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होंगे उनके एडमिट कार्ड जारी नहीं होंगे। तो फिर आप जल्दी से जल्दी अपील कर सकते हैं, अपनी गलतियों को सुधार भी सकते हैं। अब बात आती है कि आपका फिजिकल कब होगा। एडमिट कार्ड तो आपका आ गया, नवंबर लास्ट में आपका एडमिट कार्ड आ गया, तो आपका फिजिकल कब होगा। तो फिजिकल की डेट आप मान के चलिए, मैं बिल्कुल एग्जैक्ट डेट आपको बताऊंगा, इसमें से एक या दो दिन का अंतर केवल आपको देखने को मिलेगा। आपका जो फिजिकल होगा वो 9 दिसंबर से लगाकर 15 दिसंबर के बीच होगा। 100% ये श्योर है, 100% ये श्योरिटी के साथ बता सकता हूँ कि 9 से 15 दिसंबर के बीच आपका फिजिकल होने ही वाला है। तो अभी भी अगर आपने फिजिकल की तैयारी शुरू नहीं की है तो ये मान के चलिए कि कहीं ना कहीं आप इस वर्दी को लेने के लिए सीरियस नहीं हैं। समय बचा ही कहाँ है आपके पास। आपका सीधे जब भी आप सेंटर पर जाएंगे तो सीधे आपका हाइट मेजरमेंट हो जाएगा, चेस्ट मेजरमेंट हो जाएगा और इसके बाद सीधे आपको दौड़ा दिया जाएगा। तो बचा ही समय कहाँ है, 9 से 10, यानी कि कुल मिला के आज 15 से 20 दिन बचे हैं। तो दोनों ही टाइम आप रनिंग चालू कर दीजिए। 1600 मीटर आपको दौड़ना है, आसान नहीं है ये 1600 मीटर, ये सिक्स पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े छः मिनट में आपको ये दौड़ कंप्लीट करनी है। तो जो बच्चे अभी भी सीरियस हैं वर्दी पाने के लिए, वो आज से दोनों टाइम दौड़ना शुरू कर दें, क्योंकि जो बच्चा पढ़ने में बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होगा हंड्रेड परसेंट फिजिकल में वो फेल होगा, क्योंकि वो सोचता है कि 1600 मीटर है तो चल के निकाल देंगे, नहीं निकाल पाएंगे जब, क्योंकि 100 से 150 200 बच्चे एक साथ दौड़ाए जाएंगे और नंबर आपका पड़ेगा पीछे, आप दौड़ नहीं पाएंगे। ठीक, अब बात करते हैं कंपटीशन लेवल आपका क्या होगा। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर यह आती है कि कंपटीशन लेवल क्या होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि सात से आठ लाख, सात से आठ लाख बच्चों ने इसके फॉर्म फिल किए हैं। तो यहाँ पर बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो बिहार पुलिस में निकल जाएंगे, यूपी पुलिस में निकल जाएंगे, एसएससी जीडी में निकल जाएंगे, आरपीएफ एसआई में निकल जाएंगे। तो बहुत से बच्चे यहाँ पर निकलने वाले हैं। आपके पास मौका बहुत ही अच्छा है, गोल्डन चांस है अगर आप फिजिकल क्लियर कर लेते हैं तो। अगर आपका हाइट कम है, चेस्ट कम है, तो आपको तुरंत वहीं से आउट कर दिया जाएगा। कितना भी आप पढ़ने में तेज़ रहें, रनिंग कितनी भी अच्छी रहे आपकी, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। अगर आपका हाइट अच्छा है, मतलब अगर आप आ रहे हैं क्राइटेरिया में, चेस्ट आपका अच्छा है, रनिंग आपने क्लियर कर ली है, तो ये मान के चलिए कि आपके जो सिलेक्शन के चांस हैं वो 70 परसेंट हो जाते हैं। 70 परसेंट आपके चांस यहाँ पर हो जाते हैं अगर ये तीन चीज़ें आपने क्लियर कर ली, हाइट, चेस्ट और रनिंग। दूसरा जो सवाल आता है बच्चों का, वो ये कह रहे हैं सर जैसे मान लीजिए कि हमारा कैटेगरी में हम आते हैं, हाइट हमारी कम है, चेस्ट कम है, वेट, तो इसके लिए आपको जब आप फिजिकल देने जाएंगे तो आप अपना कैटेगरी का सर्टिफिकेट, जिसे हम कास्ट सर्टिफिकेट बोलते हैं, वो ज़रूर लेकर जाएंगे सेंटर पर। उसी के अकॉर्डिंग आपका हाइट चेस्ट मेजरमेंट किया जाएगा। ठीक है, ये सारी बातें आपको I hope clear हो गई होंगी, आप समझ गए होंगे कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो दिसंबर लास्ट में आएगा और आपका फिजिकल चालू हो, वो सॉरी, जो आपका एडमिट कार्ड है वो नवंबर लास्ट में आएगा। फिजिकल जो आपका चालू होगा 9 से 15 तारीख तक चालू हो जाएगा, 9 से स्टार्ट होगा, पहला बैच 9 से फिजिकल के लिए बुलाया जाने लगेगा। आप इस चीज़ को मान के चलिए, ठीक है। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई डाउट बन रहा है, कुछ आप मुझसे सवाल पूछना चाह रहे हैं, तो बेशक मुझे कमेंट कर दीजिएगा। 24 इंटू सेवन आपका भाई आपके लिए अवेलेबल रहता है। तो चलिए मिलते हैं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।